स्वागत है दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल invest adda में। दोस्तों इस वक्त आपके पास mutual fund प्लान के अंदर एक ऐसा बेहतरीन फंड मिल रहा है जिसमें अगर आपको एक करोड़ रुपए का फंड बनाना है तो फिर आपको लाखों रुपए निवेश करने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप पंद्रह हजार आठ सौ पचास रुपए का निवेश करके भी इस दमदार mutual fund के अंदर एक करोड़ रुपए तक फंड बना सकते हैं और आप अपने किसी भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। दोस्तों इस वक्त mutual fund प्लान के अंदर पैसे को निवेश करने के लिए हमारे पास एक जबरदस्त मौका मौजूद है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम पैसा निवेश करते हैं तो एक जबरदस्त रिटर्न हासिल कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म में आपको mutual fund प्लान में थोड़े बहुत करेक्शन मिल सकते हैं, लेकिन आपका टारगेट अगर आठ से दस साल पैसे निवेश करने का है और आपको एक करोड़ रुपए फंड बनाना है तो फिर आपके पास अभी भी मौका मौजूद है जहां पर आप कम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड आसानी के साथ बना सकते हैं। क्योंकि अब से दस साल पहले अगर आप mutual fund प्लान के अंदर पैसे को निवेश करते तो आपके पास एक बड़ा फंड होता और अभी भी आपके पास एक बेहतरीन मौका मौजूद है जहां पर आप पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड कम पैसे निवेश करके भी बना सकते हैं। मार्केट में शॉर्ट टर्म में थोड़े बहुत करेक्शन जरूर आए हैं, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तो फिर आपके पास ये वक्त बिल्कुल सही है, क्योंकि मार्केट में एक अच्छा करेक्शन आ चुका है और यहाँ से अगर आप पैसा निवेश करते हैं तो फिर आप अपने टारगेट को भी आसानी के साथ पूरा कर सकते हैं। क्योंकि शॉर्ट टर्म में तो आपको mutual fund में थोड़े बहुत करेक्शन जरूर मिलेंगे, लेकिन टारगेट जब आठ से दस साल या फिर पाँच साल निवेश करने का होता है तो फिर आप शॉर्ट टर्म के करेक्शन को फेस करके एक बड़ा फंड भी आसानी के साथ बना पाते हैं। और दोस्तों आज हम जिस mutual fund प्लान की बात करने वाले हैं ये फंड भी कुछ ऐसा ही है केनरा का, जिसके अंदर आप पंद्रह हजार आठ सौ पचास रुपये से ही एक करोड़ रुपये तक फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर सकते हैं। और यहाँ से अगर आपको निवेश करना है तो आपके पास एक मौका भी है, क्योंकि फंड के अंदर अभी एक अच्छा खासा करेक्शन आपको मिल रहा है और इस करेक्शन का आप बेनिफिट लेकर शॉर्ट टर्म में भी इस फंड के अंदर एक बड़ा फंड बना पाएंगे। क्योंकि इस फंड के अंदर अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो दोस्तों फंड ने लगातार रिटर्न हमें काफ़ी अच्छा दिया है thirty point four three percent का। Canara Robeco small cap fund है ये। और दोस्तों स्मॉल कैप कैटेगरी के जितने भी mutual fund प्लान है उनमें अगर हम इस फंड की बात करते हैं तो इस फंड ने हमें रिटर्न काफ़ी कमाल का दिया है। स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड होने की वजह से यहाँ पर हमें एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। पिछले अगर हम पाँच साल की बात कर लें तो फंड के अंदर thirty seven point six nine percent return, तीन साल में फंड ने twenty three point five five percent return, last one year में thirty nine point six zero percent return और सिक्स मंथ में फंड के अंदर हमें ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा रिटर्न मिला है। यानी कि इस mutual fund प्लान में अगर हम पैसे को निवेश करते हैं और हमारा एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है तो फिर हम यहाँ पर पैसे को निवेश करके अपने किसी भी टारगेट को पूरा कर सकते हैं। क्योंकि इस फंड के अंदर अगर हमें थर्टी परसेंट के रिटर्न की जगह और भी रिटर्न कम मिलता है तो कैसे हमारा पैसा बढ़ सकता है, इसे भी एक बार ज़रूर चेक करना चाहिए। अब दोस्तों हमारे पास ज़्यादा पैसे नहीं है, हम सिर्फ पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये इस फंड के अंदर एक बार डालते हैं और तीस परसेंट की जगह फंड में हमें चौबीस परसेंट का ही सिर्फ रिटर्न मिलता है। यहाँ पर हम अपने पैसे को निवेश करने का टारगेट अगर रखते हैं सिर्फ छः साल का, तो पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का निवेश करके इस दमदार mutual fund के अंदर सत्तावन हज़ार छः सौ अट्ठारह रुपये का फंड बनाएंगे। इसमें इकतालीस हज़ार सात सौ अड़सठ रुपये का रिटर्न हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर हम पैसे को बारह साल के लिए डालते हैं तो पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का निवेश करके हम दो लाख नौ हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, एक लाख तिरानवे हज़ार का रिटर्न। और दोस्तों अगर हम पैसे को डालते हैं अट्ठारह साल के लिए तो फिर हम पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का निवेश करके सात लाख इकसठ हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, सात लाख पैंतालीस हज़ार का रिटर्न। दोस्तों अगर हम पैसे को निवेश करते हैं चौबीस साल के लिए तो फिर हम पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का निवेश करके इस दमदार फंड के अंदर सत्ताईस लाख सड़सठ हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, इसमें सत्ताईस लाख बासठ हज़ार का रिटर्न हमें मिल जाएगा। लेकिन अगर हम तीस साल तक पैसे को डालते हैं इस दमदार mutual fund के अंदर सिर्फ पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास रुपये, तो इससे हम एक करोड़ रुपए तक फंड बना सकते हैं। इसमें एक करोड़ का रिटर्न हमें मिल जाएगा। क्योंकि अगर हम इस mutual fund प्लान के पोर्टफोलियो की भी बात करते हैं तो यहाँ पर चौबीस दमदार कंपनी है फंड के पोर्टफोलियो में जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों ये एक से एक बेहतरीन कंपनी है जिनमें आपके पैसे को निवेश किया गया है और आगे भी यहाँ पर आपको एक बेहतरीन रिटर्न मिल सकता है। इसमें अगर हम टॉप होल्डिंग कंपनीज की बात करते हैं तो Kaynes technology, multi commodity exchange of India, K I K I industry, Bharat electronics, C D S, Century textile, V Guard industry, Equitas small finance bank, Bikaji foods, यानी कि यहाँ पर भी पोर्टफोलियो काफ़ी दमदार है जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों आगे भी यहाँ पर इस पोर्टफोलियो में हमें एक बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है जिसका फायदा अगर हमें लेना है तो ये वक्त बिल्कुल सही है। यहाँ पर हम पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड आसानी से बना। अभी फंड के अंदर दोस्तों फंड साइज की भी बात कर ले हम तो साढ़े बारह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा फंड का यू एम है। इतने पैसे लोगों ने इस mutual fund प्लान के अंदर निवेश किए हुए हैं। फंड की रेटिंग फोर है और यहाँ पर एन ए वी का प्राइस है चवालीस रुपये पिचासी पैसे, यानी कि आप जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं और जो भी एन ए वी का प्राइस होता है इस करंट एन ए वी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है और इसी पर हम प्रॉफिट या लॉस ट्रैक कर सकते हैं। फंड के अंदर लमसम में मिनिमम आप पाँच हज़ार रुपये तक निवेश कर सकते हैं और बाद में भी इसे आप बढ़ा सकते हैं। दोस्तों इक्विटी सेक्टर लोकेशन की हम बात करते हैं तो इक्विटी में छियानवे परसेंट पैसा और कैश में फंड का तीन पॉइंट सात परसेंट पैसा यूज किया गया है। दोस्तों इक्विटी सेक्टर लोकेशन की हम बात करते हैं तो अदर सेक्टर की कंपनीज में बाईस परसेंट, कैपिटल गुड्स में सत्रह percent, financial sector, services sector, health care, construction और कंज्यूमर स्टेपल के अंदर फंड के पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों यार सारे और दोस्तों ये सारे ही दमदार सेक्टर हैं जिनमें आप पैसे को निवेश करके एक बेहतरीन फंड यहाँ से बना सकते हैं। दोस्तों फंड का बीटा है ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री यानी कि एक से कम। इससे पता चलता है कि इस फंड के पोर्टफोलियो में कम रिस्क के साथ जो रिटर्न है वो हमें काफी बेहतर मिला है और आगे भी इस फंड में कम रिस्क के साथ रिटर्न हमें अच्छा मिल सकता है। दोस्तों फंड का एक्सपेंस रेशियो खर्चा है zero point four four percent यानी कि आप जो भी पैसा निवेश कर रहे हैं और जो भी फंड का एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काट कर एन ए वी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है। आप अपने पैसे को अगर एक साल से पहले निकालते हैं तो एक परसेंट एग्जिट रोड चार्ज देना होता है। रिटर्न पर टैक्स बीस परसेंट है mutual fund के अंदर, लेकिन एक साल के बाद एक लाख पच्चीस हज़ार से ज़्यादा अगर आपको प्रॉफिट होता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का L T C G tax. Fund management team की बात करते हैं तो प्रणव दो हज़ार तेईस से और श्री दत्ता दो हज़ार उन्नीस से फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों Canara Robeco mutual fund house की हम बात करते हैं तो इस ए एम सी के पास रैंक काफी बढ़िया है। एसेट के हिसाब से एटीन नंबर पर उन्नीस सौ सतासी में फंड हाउस स्टार्ट हुआ था और एक लाख नौ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा फंड के पास ही यू एम बी है। तो दोस्तों केनरा के इस दमदार mutual fund प्लान में स्मॉल कैप कैटेगरी में अगर हम पैसे को निवेश करते हैं और हमारे एक बड़े फंड बनाने का टारगेट है तो फिर आप यहाँ पर पैसे को निवेश करके एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं, वो भी कम से कम पैसे निवेश करके। शॉर्ट टर्म में थोड़े बहुत करेक्शन मिल सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टाइम में इस mutual fund के अंदर आपको जबरदस्त ग्रोथ मिल सकती है। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करते हैं। धन्यवाद।